तो स्टार्ट करते हैं आज एक नया चैप्टर, चैप्टर नंबर टू स्टैट का ही हम करने वाले हैं, क्योंकि हमने कहा है स्टैट की थ्योरी को हम बिल्कुल खत्म करेंगे। क्लियर है? साथ में न्यूमेरिकल भी करेंगे जब आएंगे। क्लियर है ना? तो सबसे पहले बात करते हैं collection of data, chapter number two part number one. Clear है? काफी आसान सा चैप्टर है, ठीक है। फिर भी बच्चे इसकी भी थ्योरी छोड़ के जाते हैं, पता नहीं क्यों जाते हैं, मुझे नहीं पता, सारे नहीं, काफी हद तक बच्चे छोड़ के जाते हैं, ठीक है ना। चलो डेटा की बात करते हैं। सबसे पहली डेफिनेशन जो हमें यहाँ पे दिख रही है बेटा, वो डेटा की है कि डेटा होता क्या है, जिसको आप डाटा भी बोलते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पे लिखा हुआ है डेटा का मतलब क्या है, economic facts in terms of numbers, यानी वो इकोनॉमिक फॉर्म्स जो वो सॉरी फैक्ट्स जो कि नंबर की फॉर्म में हो, वो सारे इकोनॉमिक फैक्ट जो कि नंबर की फॉर्म में होता है उसे डेटा बोला जाता है। Economic facts that is I dot E dot, मैं हमेशा बताता हूं that is पढ़ा जाता है। इंफॉर्मेशन, वो information which can be expressed in numbers, जिसको नंबर्स की फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है, ठीक है, किया जाता है, वही आपका स्टैंडर्ड डेटा बनता है। क्या बनता है? डेटा बनता है। तो डेटा हमारा क्या हो गया, economic facts in terms of numbers, that is information which can be expressed in numbers. Clear हो गया? यानी जो नंबर की फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सके, जो नंबर की फॉर्म में हो, उसी को डेटा बोला गया है स्टैट में। क्लियर हो गया? चलो बात करते हैं हमारे सोर्सेज ऑफ डेटा की, यानी डेटा आप कहां से कलेक्ट कर सकते हो, उसके सोर्सेज क्या हो सकते हैं। तो दो तरह के सोर्सेज हैं, एक है primary source, दूसरा है secondary source. ये आपके दो सोर्सेज होते हैं। क्लियर है? प्राइमरी और सेकेंडरी। याद रखना प्राइमरी कौन सा होता है, it implies collection of data, यानी आप डेटा यहां पे कलेक्ट कर रहे हो कहां से, from its source of origin. यानी इसमें क्या होता है, आप डेटा खुद से जाके कलेक्ट करते हो, उसके मूल बिंदु, उसके केंद्र से आप खुद उठाते हो डेटा को। तो यानी प्राइमरी डेटा वो डेटा हो गया जो आपने खुद से, primary source वो सोर्स हो गया जहां पे आपने खुद से डेटा को कलेक्ट किया, जहां से आपने डेटा को कलेक्ट किया है, वो primary source हो गया। और जो आपने कलेक्ट किया उसे प्राइमरी डेटा बोलते हैं। बात को समझो क्या बोल रहा हूं। It implies collection of data, यानी डेटा को कलेक्ट करना from its source of origin, यानी सोर्स ऑफ ओरिजिन से आपने डेटा कलेक्ट किया, आपने खुद किया। तो इसने बोला वो जो सोर्स है ना उसको हमने क्या बोला, primary source बोला, और जो वहां से जो कलेक्ट करते हैं उसे प्राइमरी डेटा बोलते हैं। क्लियर हो गया? तो it implies collection of data from its source of origin. It offers first hand quantitative, first hand quantitative information, यानी ये जो आपको बता, ये आपको जो देता है ये फर्स्ट हैंड क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन देता है, क्योंकि आपने डेटा तो आपने खुद ने कलेक्ट किया ना पहले। बात को समझो। लास्ट चैप्टर में मैंने एग्जांपल दिया था कि आपको मान लो अपने अगल बगल में मान लो किसी भी एनिमल, मान लो डॉग्स का डेटा कलेक्ट करना है, तो ये अगर आप खुद से वो डेटा कलेक्ट करते हो, तो हम खुद से डेटा कलेक्ट कर रहे हो, क्लियर है, तो उसे प्राइमरी डेटा बोलते हैं, और जहां से करोगे उसे सोर्स बोलते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे वही बोला हुआ है कि it implies collection of data, यानी डेटा को कलेक्ट करना from its source of origin, main जगह से आप खुद से डेटा कलेक्ट कर रहे हो। और it offers first hand quantitative information, सबसे पहले आपके हाथ में आएगा डेटा, तो इसमें relating to statistical study. But secondary source क्या होता है, it implies collection of data, यहाँ पे भी डेटा कलेक्ट हो रहा है but from some agency और इंस्टीट्यूशन, यानी आप किसी एजेंसी से, किसी इंस्टीट्यूशन से जाके डेटा कलेक्ट करते हो। जैसे एक तरीका तो क्या है कि आप गए, आपने खुद गली गली में छान छान करके कुत्तों का डेटा यानी डॉग्स का डेटा आपने कलेक्ट मतलब कलेक्ट किया, तो वो हो गया प्राइमरी। बट आप गए एमसीडी के पास, पूछा भाई उस वाले एरिया में कितने डॉग्स रहते हैं, तो उनके पास ऑलरेडी डेटा कलेक्टेड होता है, आपने वो यूज कर लिया, तो उससे बोला हमने सेकेंडरी डेटा। यानी सेकेंडरी डेटा वो डेटा होता है जिसे आप खुद से कलेक्ट नहीं करते, ये ऑलरेडी कोई और कलेक्ट कर चुका होता है, बस आप जा करके इस डेटा को यूज करते हो। क्या करते हो? यूज करते हो, ठीक है ना। तो अभी हम सोर्स की बात कर रहे हैं, इसका मतलब जहां से आप इस डेटा को उठाओगे तो किसी इंस्टीट्यूशन से उठा सकते हो, किसी एजेंसी से उठा सकते हो। क्लियर हो गया। तो it implies collection of data from from some agency और institution which already happens to have collected, यानी ऑलरेडी कलेक्ट कर चुके हैं डेटा। कैसे? थ्रू स्टैटिस्टिकल सर्वे। सर्वे बोलो या सर्वेज कर लो, ठीक है ना। तो स्टैटिस्टिकल सर्वे करके उन्होंने ऑलरेडी डेटा कलेक्ट कर रखा है, बस आप जाकर के वहां यूज कर लो, ठीक है ना। तो इट डज नॉट, ये नहीं ऑफर करता क्या, फर्स्ट हैंड क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन, ये आपको फर्स्ट हैंड नहीं दे रहा है, इसका मतलब second third fourth hand hand है, तो सेकंड ही बोले तो सेकंड हैंड इंफॉर्मेशन आपको मिलेगी ये, ठीक है ना, रिलेटिंग टू स्टैटिस्टिकल स्टडी। देखो primary source से आपको जो डेटा मिला उसको प्राइमरी डेटा बोलते हैं। Secondary source से जो डेटा मिलता है, यानी जिसकी किसी इंस्टीट्यूशन या किसी एजेंसी से जो डेटा आपने निकाला है उसको आप सेकेंडरी डेटा बोलते हो। क्लियर है। और सोर्स क्या है? वो इंस्टीट्यूशन या वो एजेंसी। क्लियर हो गया। अब प्राइमरी डेटा क्या है वही आप लिख सकते हो, वैसे तो कोई खास नहीं है। डेटा ओरिजिनली कलेक्टेड, यानी वो डेटा जो ओरिजिनली कलेक्टेड आपने कलेक्ट किया in the process of investigation, ठीक है, बाय इन्वेस्टिगेटर, यानी इन्वेस्टिगेटर ने खुद से इन्वेस्टिगेशन की प्रोसेस में डेटा कलेक्ट किया, ओरिजिनली कलेक्ट किया, उसको हमने बोला primary data. But secondary data क्या है? Data which are already in existence. Existence मतलब होता है अस्तित्व में होना, यानी प्रेजेंट था, ऑलरेडी डेटा कलेक्टेड था। That is data collected by someone, यानी डेटा जो है ना वो कलेक्ट कर दिया है किसी और ने। एंड यूज्ड बाय, यूज कौन कर रहा है? Use by the investigator, सिर्फ इन्वेस्टिगेटर्स को यूज कर रहा, तो सबने बोला सेकेंडरी डेटा। क्लियर हो गया। देखो मेरी तरफ से पूरी कोशिश है थ्योरी को आसान करने की, ठीक है। मैं अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहा हूँ कि आपको किसी भी तरीके से थ्योरी में यहीं पे रटा दूं और यहीं पे याद करवा दूं अच्छे से। तो एक बार फटाफट से देखो मैं इसे मिटाने वाला हूँ, उससे पहले एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। क्या बोला मैंने? Data economic facts in terms of number, that is information which can be expressed in number, यानी जो नंबर की फॉर्म में एक्सप्रेस हो सके वो यहाँ पे स्टैट के स्टैट वाले जो बुक है आपके उसको यहाँ पे डेटा बोला जाता है, स्टैट वाली बुक में, ठीक है ना। वरना डेटा तो हर तरह का हो सकता है, बट हम सिर्फ नंबर्स की बात करेंगे। क्लियर। आगे sources of data, primary source, secondary source. Primary source वो होता है जब आप डेटा को सोर्स ऑफ ओरिजिन से उठाते हो, उसके मूल जगह से उठाते हो, ठीक है, और ये आपको फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन देते हैं, ठीक है ना। बट यहाँ पे ये ऑलरेडी कलेक्टेड डेटा होता है, किसी कोई एजेंसी कोई इंस्टीट्यूशन से ऑलरेडी कलेक्ट कर चुका होता है, ठीक है, बट और ये आपको फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन नहीं देता है। क्लियर। प्राइमरी डेटा वो डेटा होता है जो ओरिजिनली कलेक्टेड किया जाता है। कौन कलेक्ट करता है? इन्वेस्टिगेटर कलेक्ट करता है इन्वेस्टिगेशन की प्रोसेस के दौरान, ठीक है ना।
बट सेकेंडरी डेटा वो डेटा होता है जो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में होता है, इसका मतलब ये कलेक्टेड बाय समवन, कोई और कलेक्ट कर चुका है, बस आप जाकर के इसको यूज करते हो। क्लियर है? तो मैं इसे मिटाने वाला हूँ, फटाफट से आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। तो अब आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास डिफरेंस आ जाता है प्राइमरी डेटा और सेकेंडरी डेटा के बीच में डिफरेंस क्या है, ताकि हम इसको और अच्छे से क्या है समझ सके, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहली डेफिनेशन से। डेफिनेशन में देखो बिल्कुल वही, बिल्कुल आसान सी डेफिनेशन जो मैंने अभी लिखवाई थी, बिल्कुल वही कॉपी मारी है मैंने। डेटा ओरिजिनली कलेक्टेड, यानी ये ओरिजिनली कलेक्टेड डेटा होता है in the process of investigation by the investigator, यानी इन्वेस्टिगेटर जो है इन्वेस्टिगेशन की प्रोसेस में जो भी डेटा कलेक्ट करता है, ओरिजिनल डेटा जो कलेक्ट करता है, सॉरी ओरिजिनल डेटा जो कलेक्ट करता है उसे प्राइमरी डेटा बोला। बट ये सेकेंडरी डेटा होता है जो कि ऑलरेडी इन एग्जिस्टेंस होता है, इसका मतलब ये किसी और के द्वारा, यानी collected by data collected by someone and use by the investigator, someone else, कोई भी बंदा दूसरा क्या इसको कलेक्ट कर लेता है, इन्वेस्टिगेटर्स को सिर्फ यूज करता है, ऐसा सेकेंडरी डेटा बोलते हैं। तो हमने ऑलरेडी कवर कर लिया था। आगे बढ़ते हैं। इसका मतलब ये ओरिजिनल डेटा होता है, ये आपका ओरिजिनल नहीं होता है, ये ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डेटा होता है। क्या होता है? ऑलरेडी एग्जिस्टिंग डेटा ये हमारा होता है। यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए किसी को भी। पॉइंट नंबर थर्ड पे आते हैं। इसने बोला ये जो प्राइमरी डेटा होता है ना, ये किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए ही कलेक्ट किया जाता है। याद रखना, अगर आप डेटा कलेक्ट कर रहे हो तो कोई ना कोई पर्पस तो आपके माइंड में होगा ना, तो स्पेसिफिक पर्पस तो पेपर में कई बार पूछा जाता है इनमें से कौन सा ऐसा है जो स्पेसिफिक पर्पस के लिए, यानी अगर कोई स्पेसिफिक नीड है तो उसके लिए ही आप डेटा कलेक्ट करते हो, तो वो ये वाला होता है जिससे आप खुद जाकर के स्पेसिफिक कोई पर्पस माइंड में रहता है उसके लिए कलेक्ट करते हो। बट ये वाला जो डेटा ये ऑलरेडी बीन कलेक्टेड है, ये ऑलरेडी कलेक्टेड डेटा होता है फॉर सम अदर पर्पस, यानी किसी और पर्पस के लिए ऑलरेडी कलेक्टेड हो चुका है, बस आप जाकर के आप उसको यूज कर रहे हो। जैसे अभी हम बार बार एक एक एग्जांपल ले रहे हैं, आपने डॉग्स का डेटा मान लो आपको चाहिए, आप एमसीडी वाले के पास गए तो एमसीडी वालों ने ऑलरेडी डॉग्स का डेटा किसी अदर पर्पस का कोई मोटिव रहा होगा कुछ भी, तो उन्होंने उसके लिए कलेक्ट कर रखा था, बस आप क्या करो उसे यूज करो। तो वही लिखा हुआ है it has already been collected for some other purpose, ठीक है ना, तो उसको बोला हुआ है यहाँ पे सेकेंडरी डेटा। क्लियर हो गया। चलो आगे, it is more time consuming, ये ज्यादा टाइम लगता है इसमें, इसमें आपका कम टाइम लगता है, इसमें आपकी ज्यादा कॉस्ट लगता है, ये एक्सपेंसिव ज्यादा है, इसमें आपके कम, ये कम एक्सपेंसिव है। ये ज्यादा एक्सपेंसिव क्यों है, ज्यादा कॉस्ट क्यों लग रहा है? क्योंकि आप खुद से सारा काम करोगे तो कॉस्ट और टाइम दोनों ज्यादा लग जाता है, जिसके कारण ये हमारा इकोनॉमिकल नहीं है, ये इकोनॉमिकल, ठीक है, नॉन इकोनॉमिकल है ये, ठीक है ना, तो ये इकोनॉमिकल नहीं है, इकोनॉमिकल नहीं है, ये नॉन इकोनॉमिकल है, यानी नॉट इकोनॉमिकल, ठीक है ना। बट ये वाला अगर हम बात करें इन दोनों को देख करके तो ये इकोनॉमिकल है, ठीक है ना। आगे चले, यहाँ पे अगर बात करें तो एक्यूरेसी और रिलायबिलिटी ज्यादा रहती है, यानी एक्यूरेसी ज्यादा देखने को मिलेगी और भरोसेमंद डेटा आपको मिलेगा, क्योंकि आप खुद से डेटा कलेक्ट करो तो गारंटीड है सब कुछ आपके अकॉर्डिंग होगा तो सब कुछ अच्छा ही होगा। बट यहाँ पे रिलेटिवली लेस एक्यूरेसी, ठीक है, एंड रिलायबिलिटी, यानी इसके हिसाब से यहाँ पे जो एक्यूरेसी और रहेगी ना वो थोड़ी कम रहेगी। तो एक बार देखो फटाफट से देखो मैंने क्या बोला अभी तक स्टार्टिंग के पॉइंट्स। सबसे पहला पॉइंट आपका आया था प्राइमरी डेटा, ठीक है ना। सबसे पहला पॉइंट आपका क्या है, प्राइमरी डेटा। प्राइमरी डेटा कौन सा डेटा होता है, जो originally collected in the process of investigation, ठीक है, उसे प्राइमरी डेटा बोला। जबकि सेकेंडरी डेटा की अगर हम बात करें तो सेकेंडरी डेटा आपका कौन सा है, जो कि ऑलरेडी इन एग्जिस्टेंस में है, ठीक है ना, यानी data collected by someone and use by investigator. Clear हो गया। उसके बाद ये ओरिजिनल डेटा होता है, ये ओरिजिनल डेटा नहीं होता है, यहां तक आपने उतार दिया होगा। चलो उसके अलावा यहाँ पे बात करते हैं तो ये collected for some specific purpose, यानी ये कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए ही ये कलेक्ट किया जाता है, यानी कोई स्पेसिफिक पर्पस माइंड में रहता है, ये कुछ स्पेसिफिक पर्पस के लिए नहीं होता, ये ऑलरेडी बीन कलेक्टेड होता है for some other purpose. Clear हो गया। चलो आगे इसके बाद बोला मैंने it is more time consuming, इसमें टाइम ज़्यादा लगता है क्योंकि आप इसमें क्या करते हो, इसमें आप खुद से सारा काम करते हो तो टाइम ज़्यादा लगेगा, कॉस्ट ज़्यादा लगेगी। इसमें टाइम भी कम लगता है, कॉस्ट भी कम, क्योंकि आपको जाके सिर्फ डेटा ही उठाना होता है, आपको जा करके सिर्फ डेटा ही उठाना होता है। एक सेकेंड है, मैं जरा एक, एक काम कर लूँ छोटा सा, ठीक है। तो इसमें डेटा आपको क्या है, खुद से उठाना होता है। आगे मैंने आपको क्या बोला, उसके अलावा अगर हम बात करें इकोनॉमिकल के हिसाब से तो ये इकोनॉमिकल नहीं है, यानी ये इकोनॉमिकल नहीं है तो ये मैंने नॉन लिखा है पे, ठीक है, तो ये इकोनॉमिकल नहीं होता, ये इकोनॉमिकल होता है, ठीक है ना। तो ये समझ में आ गया आपको। <coughs> कई बार बच्चा बोलता भाई वहां पे एक, एक ऐसे लिखा हुआ है कि नॉट इकोनॉमिकल, इकोनॉमिकल नहीं है, तो उसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यही है कि अगर वो नॉट लिखा है तो इसका मतलब ये दोनों चीजें ज्यादा लग रही है, ऐसा मान मान लो, ठीक है ना। कॉस्ट और टाइम जो है वो ज्यादा लग रहा है। चलो यहाँ पे एक्यूरेसी और रिलायबिलिटी की अगर हम बात करें तो वो ज्यादा रहता है, बट यहाँ पे इसके हिसाब से तो कम है, ठीक है, क्योंकि आप क्या दूसरे बंदे से जा करके दूसरे बंदे का उठाया हुआ डेटा यूज करोगे तो थोड़ा एक्यूरेसी का ड्रामा रहता है। क्लियर हो गया। उसके अलावा लास्ट पॉइंट हमारा ये रियल टाइम डेटा होता है, आपके द्वारा कलेक्टेड डेटा होता है, ओरिजिनल डेटा होता है, रियल टाइम डेटा, बट ये पास्ट डेटा होता है, मतलब ऑलरेडी कलेक्टेड ये वाला है, और ये जो आप कलेक्ट कर रहे हो वो वाला है रियल टाइम डेटा, यानी अभी का कलेक्ट किया हुआ डेटा है ये, ठीक है ना। तो रियल टाइम है, ये पास्ट डाटा, यानी जो आपने पहले किसी और ने कलेक्ट कर दिया था आप उसे यूज कर रहे हो, तो पास्ट डाटा हो गया। क्लियर हो गया। यहाँ तक नोट डाउन कर लीजिए फटाफट से।
तो अब आगे बढ़ते हैं, देखो क्या लिखा हुआ है अगला पॉइंट, Collection of Data, यानी ये आपको एक नंबर के लिए याद रखना है, ठीक है। ये वैसे आपको पता भी है ऑलरेडी कि collection of data is the first important aspect, यानी ये पहला एस्पेक्ट है किसका, स्टैटिस्टिकल सर्वे का। और ये हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा भी था कि जो सबसे पहला काम जो होता है ना वो क्या होता है आपका, आपका डेटा को कलेक्ट करना। तो ये फर्स्ट स्टेज या फर्स्ट स्टेप बोलूं, ठीक है ना, स्टेज बोल लो या स्टेप बोल दो, पहला स्टेप कौन सा होता है, Collection of Data होता है। तो वो उसी की बात कर रहा है, यानी जो Collection of Data वो फर्स्ट इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है किसका, स्टैटिस्टिकल सर्वे। अगर आप किसी सर्वे को करने जा रहे हो तो पहले डेटा को कलेक्ट करना पड़ेगा। क्लियर हो गया, उसके बाद बाकी काम है। तो यहाँ पे मैंने ये लिख दिया। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास है मेथड्स या सोर्सेज ऑफ प्राइमरी डेटा। अब हम पहले प्राइमरी डेटा को पूरी तरह से खत्म करेंगे, जिसमें मेथड्स या फिर सोर्सेज हमें पढ़ने पड़ेंगे किसके, प्राइमरी डेटा के। एक दो तीन चार पांच, मैंने पांच लिखे हैं, इन पांचों को हमें पढ़ना पड़ेगा। सबसे पहला आता है आपका direct personal investigation. देखो नाम से पता चल रहा है कि डायरेक्टली आपको जाना है और इन्वेस्टिगेट करना है। तो उसने बोला under this method data is personally collected, data personally collect किया जाता है, ठीक है, बाय द इंटरव्यूअर, यानी जो इंटरव्यू लेने वाला है जो भी है इन्वेस्टिगेटर है, तो इन्वेस्टिगेटर यहाँ पर क्या है, खुद से जाएगा डेटा को पर्सनली कलेक्ट करके आएगा, उसे बोलते हैं direct personal investigation. इसके ऊपर अभी हमें, इन सभी के ऊपर हमें काम करना है। प्रॉपर मैं टेबल बना करके आपको समझाऊंगा ताकि वो बहुत आसानी से समझ में आ जाए, वरना इसके मेरिट, सूटेबिलिटी और डिमेरिट्स करते करते ही थक जाते हैं, ठीक है ना। तो हम क्या करने वाले हैं, इसके टेबल फॉर्म बना करके ना एक बढ़िया सा, उसके हिसाब से हम कंपेयर करेंगे, फटाफट से समझेंगे इस चीज को, ठीक है ना, सूटेबिलिटी की, मेरिट्स की और डिमेरिट्स। डन। चलो तो पहले भी डेफिनेशन समझ लेते हैं है क्या direct personal investigation, जिसमें इन्वेस्टिगेटर पर्सनली जाकर के डेटा को कलेक्ट करता है, उसे कहते हैं direct personal investigation. क्लियर हो गया, पर्सनली डेटा को कलेक्ट करना। फिर आता है indirect oral investigation. इसमें इसका मतलब ये खुद से नहीं जाएगा, तो डेटा कलेक्ट होगा किसी थर्ड पार्टी के थ्रू, यानी किसी तीसरे बंदे को, यानी किसी दूसरे, मतलब कोई दूसरा बंदा जो है उसको अपॉइंट कर देगा, मतलब ये बोलना चाहता हूं मैं, किसी दूसरे बंदे को अपॉइंट कर दिया जाएगा और उन बंदों से डेटा को कलेक्ट करवाया जाएगा, ठीक है। तो और वो बंदे कैसे होंगे, who have information about subject of inquiry, जिनको ये पता है कि क्या नाम है, हम किस टॉपिक के ऊपर बात कर रहे हैं, किस चीज को हम कलेक्ट करने की बात कर रहे हैं। तो इनडायरेक्ट ओरल में क्या होता है, ये ओरली आप डेटा कलेक्ट करते हो, क्या करते हैं, ओरली आप डेटा कलेक्ट कर रहे हो, ठीक है, बट किसके थ्रू, थर्ड पार्टीज के थ्रू। जैसे मैंने, मैं गया वहां पे, मैंने कहा यार बताइए इसके बारे में, तो उसने बता दिया, तो मैंने ओरली इस बंदे से उसके बारे में डेटा कलेक्ट किया, तो उसे कहते हैं इनडायरेक्ट ओरल। क्यों, अब देखो मैंने तो देखो मैंने तो इससे मांगा ना डेटा, और उसने कहाँ से कलेक्ट किया मुझे क्या पता, तो इसका मतलब मैं मेन जगह से डेटा तो उठा ही नहीं रहा, तो उसको बोला हुआ indirect oral investigation. चलो दो गए। फिर इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन कहाँ से, लोकल सोर्स और कॉरेस्पॉन्डेंट्स, यहाँ पे लिखा हुआ है लोकल सोर्सेज और कॉरेस्पॉन्डेंट्स। अब पता है क्या हुआ, देखो इसमें भी थर्ड पार्टी है, इसमें भी थर्ड पार्टी है, एक तरीके से थर्ड पार्टी ही है यहाँ पे भी। बट हम क्या कर रहे हैं, under this method investigator appoint कर देता है लोकल पर्सन को या कॉरेस्पॉन्डेंट्स को, ठीक है, जो वहीं का रहने वाला है। क्योंकि आपको पता है, देखो आपकी गली में अगर मैं आपको अपॉइंट कर दूं ना, तो आप अपने एरिया की मुझे ज्यादा अच्छे से क्या दे सकते हो, खबर दे सकते हो, बात को समझो। और यहाँ से किसी बंदे को भेजूंगा कि भाई जाके डेटा कलेक्ट कर, तो शायद उसको टाइम लगे और दिक्कत भी आए। तो एक तरीका ये भी है कि हम वहीं का बंदा क्यों ना अपॉइंट कर लें, तो इसको बोलते हैं लोकल सोर्स से डेटा कलेक्ट करना या कॉरेस्पॉन्डेंट्स। कॉरेस्पॉन्डेंट्स भी वही होता है जो वहां का रहने वाला है, यानी जो न्यूज़ देने वाला, आपको न्यूज़ देने वाला, जो खबर बताने वाला, उसको हमने कॉरेस्पॉन्डेंट्स बोल दिया यहाँ पे, ठीक है। तो लोकल कॉरेस्पॉन्डेंट्स जो वहां का रहने वाला, खबर देने वाला आपको। तो under this method investigator appoint करेगा लोकल पर्सन को या कॉरेस्पॉन्डेंट्स को एट डिफरेंट प्लेसेस, जो क्या करेगा एज अ एजेंट उससे लिए काम करेगा। यहाँ भी एज अ एजेंट काम कर रहा है, यहाँ मतलब यहाँ पे तो अपॉइंट करते हैं, यहाँ पे एज अ एजेंट यहाँ पे काम कर रहा है, यहाँ पे अपॉइंट नहीं कर रहा है, यहाँ पे थर्ड पार्टी से डायरेक्टली डेटा कलेक्ट कर लिया ओरली, ठीक है। तो एजेंट वाली बात यहाँ पे आ रही है मेरे हिसाब से, ठीक है ना। चलो, इंफॉर्मेशन थ्रू क्वेश्चनर। अब आपने एक <coughs> क्वेश्चनर का मतलब होता है लिस्ट ऑफ क्वेश्चन, पचास साठ क्वेश्चनों की लिस्ट बना ली, ठीक है ना। एंड शेड्यूल, शेड्यूल्स मतलब होता है टेबल, बेटा लिख लो, शेड्यूल्स मतलब होता है टेबल, टेबल बनाना और क्वेश्चन, लिस्ट ऑफ क्वेश्चन बनाने के थ्रू भी आप इंफॉर्मेशन को क्या कर सकते हो, डेटा को कलेक्ट कर सकते हो। क्लियर है। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, दो आते हैं इसके अंदर, एक तो मेलिंग मेथड आता है, एक आता है एनुमरेटर्स मेथड। मेलिंग मेथड में क्या हुआ, जिसमें मेल करते थे, घर बैठे बैठे आपने मेल कर दिया, ठीक है, वो उसको मेलिंग मेथड कहते हैं। तो under this method data is collected through questionnaire, यानी लिस्ट ऑफ क्वेश्चन, क्वेश्चन मतलब लिस्ट ऑफ क्वेश्चन जो कि मेल्ड किया जाएगा टू इन्फॉर्मेंट। इन्फॉर्मेंट उसको बोला जाता है जो इन्फॉर्मेशन देता है। तो उसका मतलब मैं आपको मेल करूंगा, मैं आपको मेल करूंगा और आप मुझे क्या दोगे, इन्फॉर्मेशन दोगे। तो यहाँ पे क्या हुआ, हमने मेल करा, तो उसको मेलिंग मेथड इसके अंदर आता है। और एनुमरेटर्स मेथड, एनुमरेटर्स मेथड में क्या होता है, डेटा कलेक्ट किया जाएगा किसके थ्रू, बाय ट्रेंड एनुमरेटर्स, यानी मैं कुछ बंदे अपॉइंट कर दूंगा। मैं जैसे मान लो मुझे केरल से डेटा उठाना है, अब केरला का डेटा अगर मुझे उठाना है, केरल जो हमारे जगह जगह है, अगर हम उस राज्य का डेटा अगर उठाने की सोचेंगे तो मैं किसी दो बंदों को बिल्कुल तरीके से, दो दस बंदे जो भी होंगे उनको पहले ट्रेन करूंगा, उनके कल्चर के हिसाब से उनको घुलने मिलने लायक जैसा बनाऊंगा, उनके लैंग्वेज को समझने लायक बनाऊंगा और उसके बाद भेजूंगा। इसका मतलब प्रॉपर ट्रेनिंग के हिसाब से जाने वाला कौन सा मेथड है, एनुमरेटर्स मेथड है, जो कि क्या करेगा, हु फिल क्वेश्चनर, और खुद से क्वेश्चनर फिल करेगा अब तरीके से, वहां से डेटा कलेक्ट कर करके, ठीक है ना। तो काफी अच्छा मेथड है, बट एक्सपेंसिव ज्यादा है ये वाला, ठीक है ना। टेलीफोनिक नाम से पता चल रहा है, टेलीफोन पे फोन कर, मतलब आपने फोन किया और क्या नाम है दूसरे से बंदे डेटा से डेटा कलेक्ट कर लिया। तो under this method data is collected through an interview over telephone with the interviewer, यानी आप टेलीफोन के थ्रू डेटा कलेक्ट करते हो। यानी हुआ क्या, पहले मैं पर्सनली खुद से जाकर डेटा कलेक्ट करना, दूसरे में ओरल वे में किसी थर्ड पार्टी से डेटा कलेक्ट कर लेना, ठीक है ना। इसका मतलब आप सीधा डेटा कलेक्ट नहीं कर रहे हो, किसी थर्ड पार्टी से डेटा ले रहे हो, ठीक है ना। इसमें लोकल बंदे को आप अपॉइंट करते हो, यानी वो एज अ एजेंट आपके लिए काम करेगा, लोकल सोर्सेज या कॉरेस्पॉन्डेंस से आप डेटा कलेक्ट करते हो।
इंफॉर्मेशन थ्रू क्वेश्चनर मतलब होता है कि लिस्ट ऑफ क्वेश्चन और शेड्यूल्स यानी टेबल बना करके आप क्वेश्चन पूछने मतलब डेटा कलेक्ट करने वाले हो, तो उसमें मेलिंग आ जाता है और एन्यूमरेटर आ जाता है। मेलिंग में आपको मेल करना होता है, एक मेल पता है ना, मेल तो पता होगा, ठीक है। तो एन्यूमरेटर्स की बात कर लेते हैं, जिसमें हम क्या करते हैं कि एक ट्रेन, कुछ ट्रेंड बंदे अपॉइंट कर लेते हैं, ट्रेन मतलब बंदे अपॉइंट करते हैं, उनको ट्रेनिंग देते हैं और उसके बाद उनको भेजते हैं डेटा कलेक्ट करने के लिए। और टेलीफोनिक हो गया जिसमें आप टेलीफोन के थ्रू क्या है डेटा को कलेक्ट करते हो। क्लियर हो गया मेरी तरफ से तो सारे क्लियर है मेथड से, ठीक है। अब इनको समझना स्टार्ट करेंगे, बट वो पार्ट नंबर टू में करेंगे, क्लियर है ना। तो पार्ट टू में उनको समझेंगे और शायद ये भी पार्ट तीन तक तो ये भी निपट ही जाएगा, ठीक है। इतना बड़ा कोई चैप्टर नहीं है, समझ में आ गया तो प्लीज़ नोट डाउन कर लीजिए। और अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आ रही तो प्लीज़ इसको ना अपने दोस्तों को भी शेयर करो, ठीक है ना। बस मैं ये चाहता हूँ कि मुझे ना एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिले आप दोस्तों की मदद से, और जिससे मैं और सब्जेक्ट की वीडियोस भी लेकर आऊँ धीरे धीरे, ठीक है। देखो एकदम से जल्दी तो मैं कर नहीं सकता क्योंकि मैं खुद से वीडियोस बनाता हूँ, <coughs> ठीक है ना। तो आप अगर थोड़ी मेरी हेल्प करोगे, सब्सक्राइब करो चैनल को, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स तक, ठीक है। हिंदी में मैं इकोनॉमिक्स देता हूँ, जो हिंदी में पढ़ते हैं उनके लिए ऑलरेडी ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स मैंने टर्म वन की भी पूरी कंप्लीट कर रखी है, क्लियर है। इवन टर्म टू के भी कुछ चैप्टर्स हो रखे हैं, डन हो गया। चलो तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।